हांजी स्टूदेंट्स, वेल्कम बैक टो अवर चैनल तूर स्टड़ी क्लासेज आज दीस वीडियो इच में तोड़े ना शेर करांगी टैंथ क्लास दा पंजाबी लाजमी दा पंजाबी एदा जड़ा तोड़ा मोडल टेस्ट पेपरा जड़े तोड़े हुन सेकेंड टम दे एग्जाम होन जारे ने फाइनल एग्जामा तोड़ा ही उनत्ती तरीक ने जड़ा उस दे ली उस दी त्यारी तोड़ी किन्नी को हो चुकिया तुसी चेक कार सागदें जदो तुसी इस मोडल टेस्ट पेपर नो सौल्व करके देखोगे ताननों पता लगेगा कि किन्नी के रिवीजना जड़ी तोड़ी हो चुकिया यह जड़ा मोडल टेस्ट पेपरा पी एसी भी साइट ते भी पया तुसी उत्तो भी लेसा देओ यह दे विच मैं तुन्हों सौल्व करके दस्थांगी सारे दा सारा मोडल टेस्ट पर कोल जड़ा पैंती नंबर ता तर्ड़ा होएगा एकजाम पंजाबी एदा पहला प्रशन जड़ा उसदे दू नंबर देडे तारे सुंदर लिखाई दे होनगे उसतो बाद प्रशन नंबर दो है अपने को वस्तुनिश्ट प्रशन हेटली के प्रशन दे उकतर देओ प्रश्ण नंबर 1 है अपने कर बुले शा किस कावतार अना समंदित कवी हाना इजड़ लिड़ा थानेदार्दी साथर्ड कोस्टनWalty साथर्ड कोस्टनW Hall कि गलत है कि एक गलत है सही नहीं है क्योंकि जड़ बागी दी ती कहानी दा लेख को लोना गुर्मक सिंग मुसाफिर आपना थर्ड कोशन हो रॉंग हो गया बागी दी ती कहानी दा लेख करता आते इंगल दूगल है एक अथन गलत है फौर्थ कोशन रिक्षे वाले दी पतनी दा ना तारो सी कि यह कथन सही यह इसा अपना संसर है सही विकाउस जड़े बनते दी कारवाली दा नाम डिक्षे चलांदा सी बनता उस दी पत्नी दा नाम जड़ा तारो सी तो यह कथन अपने कोड हो गया सही लास्ट कोश्चन अरंग जेवनु जफर नामा डैश ने लिख्या अरंग जेवनु जड़ा जफर नामा लिख्या किस ने सी लिख्या सी शिर्य गुरु गोविन सिंग जीने जेतानु कोश्चन इस्तोई लावा एपुछा जावे कि अरंग जेवनु जडा जफर नामा गुरु जीने किसदे ांथ पेज यासी लिखे शिरीगुरु गोबिन्सिंग जीन्येसी तेंनाने पाईद देया सिणभी जीन्गी तें ते and जिना हो जफर नामा अरंजेवन दे कोई पेज यासी उनानु दित्ता सी प्राशन नंबर तीन है अपने कोल हेट लिखे काव सत्रां विचो की से इकदी प्रसांग साहित व्याख्या करू तो अपने कोल अप्शन होएगी तुसी दूर्णा दी विचो कोई इक करना होएगा एथे अपने कोल फास्ट है मेरा मन लोचे गुर दर्शन ताहीं विपल करे चाप्तरि कि न्याई त्रीखा न उत्रे शांत न आवे बिन दर्शन संत प्यारे जीओ हाँ कोल जीओ कोल कु माई गुर दर्शन संत प्यारे जीओ तुसी प्रसांग दे लिग्टिया तो तुसी प्रसांग लिखना तानूँ पता होंडाची द्या कि जड़ा काव 17 ने किस कवीतार्या रच Risk दे विच्च बोढ़memory तें किनादी ओर रचनाईजी दी लिखी होईया हां जी इसदे परसांग दे वीच जदो तुसी लिखोगे तुसी फस्त लाइन लिखनिया एक आव टोटा साहित माला पुस्तक वीच दर्ज गुरु अर्जन देवजी किनादी रचनाईजी गुरु अर्जन देव जी दी एक आफटोटा साहित माला पुस्तक वीच दर्ज गुरु अर्जन देव जी दी बाणी मिरा मन लोचे गुर्धर्शन ताई फर्स्ट लाइन जड़ी ओही जड़े बाणी दा नाम है मेरा मन लोचय गुरु दर्शन ताही सो किना दी रचना गुरु अर्जन देव जी फर्स्ट लाइन तो डी हो जेगी एह काप टोटा साहित माला पुस्तक वीच दर्ज गुरु अर्जन देव जी दी बाणी मेरा मन लोचय गुरु दर्शन ताही वीचों लिया गया है next तुसी client hold लिख ने जड़ी extra प्रसांग दे विचों तुसी दसना की ए lines दे विचा जड़ी जड़ी केहा गया तुसी लिख सागधियों कि इस विचा जड़ी गुरु जी ने अपने जड़ी गुरु साहिब ने अपने गुरु पीता दे मिलाप दी अवस्ता नू भियान किता है इस विछ जड़ गुरु जी ने अपने गुरु दी जड़ बिचोड़ मत Magnus जो तो इस दी व्याख्या लिखने है तुसी व्याख्या दे विचे लाइन टू लाइन कार्शा आघ देयो फरस्ट है इसे विच गुरु जी आग दे आन मेरा मन गुरु पिता दे दर्शन ली लोजदा है कि मेरा मन चौन्दा है कि मैं गुरु दे अपने गुरु दे अपने पिता दे दर्शन करां का यहों पर कार तड़ रहे हैं जिस तरह पीघीत बूंदली तड़फदा है उन्हों नहीं कि नहीं किहा कि इस तरह में अपने गुरु गुरूदे दर्शन तो बिना गुरूदे दर्शना तो पकुर्बान जांदा हुँ लास्त लाइन हो कोरा सुँद कोरेक गुरुदे wahुभर China, गुरुदे धर्शन, संत प्यारी धना में नीजैंगा, मेरा न बन तल्फधा है मिनुती इर्ज नहीं हो दी इस दी व्याख्या है नाजक पैरम लोक ससी दे मैंदी नाल सिंगारे आश्क वेख वहे एकवारी जियों तिनना परवारे बालू रेक तपे विच थाल दे जों पुनन पठे आरे हाशम वेख चुकेन ससी दा फेर नहीं दिलहारे हों देखो लाइन्स तो ही पता लग रहे कि किस विच्चों है केड़े किस से दे विच्चों ले गया ससी पुनन किस दा लिख्या हाया हाशम शाद हाँ जी जोदो तुसी इस नेक्स्ट पैरे दे करे काव सत्तरां दी परसांग व्याख्या करोगे फर्स्ट तुसी परसांग दे विच्च लिखना कि एक काव टोटा साधी साहत माला पाट पुस्तक विच्च दर्ज हाशम शादी रचना किस सा ससी पुनन अपन ने भी पता चल गए पैरे दे लाइन सी पता लगया कि केडा किस्सा ते किस्जा लिख्या हो lasts किस्सा ससी पुनन हाशम शादी रचना विचो लिया गया है जिस्विच्च जड़ा हाशम शाने ससी ते पुनन दी प्रीत कहानी तून कट ना नू ब्यान कितता है इस विच जड़ा बियान की किता कभी ने हाशम्चान जड़ा कण रल Свत शस्थपूर्णू दी कटना जड़ी बाप्री सी उसनू बियान किता है जोदों जड़ी ससिया अपने विछडे पुन्नू दी पाल वीच तापदे होए मारुथल वीच अग्गे ही अग्गे तुर्दी जारी सी कुर्णों दा समा उस ने व्यान किता है जो तो ससी जड़ी नंगे पैरी पुन्नु दी पाल विचे जड़ी अग्गे अग्गे तुर्दी जारी सी उस कटना नू ब्यान किता है नजक जड़े तुस्ती व्याक्षो क्ने व्याक्षो लिखना की मा उथलल विचे जड़े पुन्नु दी डाच़ी पैर नू ल आजुन्दर है विष्ट कवी कहां थिसवीच की सउन्दर हम नाजक पैर नेंडिनाल छिंगार है की सचिय केर नाजक यहार है जड़े की मैंदीनाल शिंगारे होई हान नेक्स लाइन दे है अपने कोल कि जेकर कोई आशक उनानू वेख लेंदा सी ता हो उना दी खात्र जानवार देनली त्यार हो जान दे कि उसदे पैर जड़े एनने सोने सी कि कोई वी आशक उसदे पैराली अपने जान विवार नली त्यार सी नेक्स लाइन कि मारुथल विच जड़े बालू रेत उनी तापरी सी जिननी ताप दी रेत विच पठे आरे जोंपुन देहान बालू रेत तपे विच थाल दे जोंपुन नन पठे आरे कि मारुथल विच जड़े बालू रेत उनी जादा तापरी सी जिननन जड़े जोंपुन नन्वाले पठे आरे हुन दिने विच तापरी हुन दिया उस तरा हाशम वेख जगेन ससी दा फेर नहीं देलहारे कि जदो हाशमशा आख दा कि जदो ससी दा जिकीन देख देया उस दी सिदक तों पिछे नहीं हटी ते ताप दी रेत उट्टे भी तुर्दी जारी सी कि ससी है जड़ी उससे ज़कीन नों देखके लागदा सी कि हाँ उस दर द्रीड इरादा सी सिदक तो पिछे नहीं सी हाट रही हो ते ओ तापदी रेत वेच चाय जड़ी अग्गे अग्गे तुर्दी जारी सी नेक्स्ट प्रशन नंबर चार है जड़ी ख्यां विच्चों कवितां विच्चों किसे इक कविता दा केंदरी पाव लगपग तीश अबदां विच्च लिखो नेक्स्ट अड़ेकल दो तेड़े केंदरी पाव दिश्दे होनगे पुछे होनगे उन्हादे विच्चों तु मनुख नू प्रमात्मा दा नाम त्याँना चाहिदा है। मनुख नू प्रमात्मा दा नाम त्याँना चाहिदा है। मनुख नू प्रमात्मा दा नाम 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 चाहिदा है। जुम्बूर खाना भी शामिल सी। जुम्बूर खाना भी शामिल सी। संखेब दीच लिखो चाहिदा है। करके लॉंग लिखना है। फर्स्ट हैपने कोल महरानी दे संपर्क विच आउन आळबाम दे बतीरे विच के इतक दिल ली आई। बाबा राम सिंग जी नू बाबा क्यों के हा जानता था। ये दोना प्रशना दे विच्छो तुसी किसे इकदा उत्तर करना है नेक्स्ट है प्रशन नमबर साथ हेड लिगे पात्रा विच्छो किसे इकदा पात्र चीत्रन लगपक सो शब्दा विच लिखो प्रस्य नंबर आठ है, हेट लिखे बारता लाब दे प्रष्ना दे उत्तर लिखो फरस्ट आपने कोल वार्तालाब दित्तिया हां मैं थों पुच्च के मेरे पुच्चन नूँ बहुत उड़ीक दिया तुं कैगी होवेगी जान्दी जान्दी मैंनू पुच्च्चा सी सवाधी मेंबर बना लगी ने होर नवाटांग कड्या नाने खस्मानू वास करन्दा यू तुम मेरे मुण्डे दिल लैक बान जामेंगी सवाधी मेंबर बनके कीस ही कांगी विच्चक्नंवे लगखक कोणे में नहाल कोडै इस्तरियानी सवाधी जानी खस्मान केगी कांगी प्रिंसिपल संतसिंग सेखो प्रिंसिपल सांत सिंग सेखो नेक्स्ट है प्रशन थर्ड नियाहाल कोर इस्त्रियां दी सवादा उदेश की सम्मझदी सी इस दांसर है नियाहाल कोर इस्त्रियां दी सवादा उदेश उना द्वारा पत्यान वास विच रखन्दा जतन सी आधिको इस लाइन दे विच्छ वास करनदा तो इस तो अपने पता लग रहे है कि थर्ड कोश्चन देड़ा अपना अंसरा कि निहाल कोर इस्तियां दी सवादा उदेश उना द्वारा पतियां नू वास वीच रखनदा जतन सी जहाँ दे विच्छ अपने कौल इस तो नू पता होना चीदा के इस ता लेख़ को ना हाँ जी फरस्ट प्रशंद आपना जड़ा अंसरा इस शब्द किसी कांगी विच्छ जफर नामा विच्छ जफर नामा विच्छ अपने जड़े लाई गए ने नाक्स च इस एक अपने जड़े लेख़ कर उस दाना किया डाक्टर हर चार्म सींग दुझे प्रशंद आपने कौल डाक्टर हर चार्म सींग थर्ड प्रशन ए शब्द किसने किसनू कहे ए शब्द जड़े औरंग जेवनू कहे औरंग जेवने खुदी जड़े अपने शब्द उसने ए शब्द किसने किसनू कहे ए शब्द अवाजने औरंग जेवनू कहे कि कोई बोल रहे उसनों अवाज सोनरी अरंग जेवनू अवाज ने अरंग जेवनू तिन्नों प्रश्णा देउक्तर होगा अपने कुल फरस्ट है जफर नामाई कांगी विच्चों लेगए ने लेखक सीसदे डाक्टर हर्चान सिंग ते शब्दे जडे अवाज ने अरंग जेवनू कहें तिन नम्बर दा होई गाए तो अडेकुल प्रशन नम्बर नौ है हेट लिखे वारत लापां विच्चों किसे एक दी प्रसांग साइत व्याख्या लगपक चाली शब्दां विच्च लिखो एजडे तो अडेकुल चार नम्बर दी होईगी नावल दे पिच्चों पुछ याने फरस्ट है होली चलावे डिक्चा बंत्या तैनू दीदा नी कुडी दी हालता वेख हांजी जदो तुसी इस दी प्रसांग द्व्याख्या लिखोगे प्रसांग दे विच्च तुसी लिखना कि एहे शब्द नरेंजन तस्नीम दे नावल उन्तान पता कि नावल दा जड़ा लेखका कोना नरेंजन तस्नीम ए शब्द नरेंजन तस्नीम दे नावल एक होर नवा साल वीच्च बंते दी माने उसनू ओधों कहे सी बंते नू कदों कहे सी जदों हो उस समेत अपनी पत्नी तारों नू अपने रिक्षे ते विठाके बसंत पंचमी दे मौके शे जड़ा लेखका कोना नरेंजन तस्नीम दे नावल एक होर नमा साल देचों लेखे ने ये शब्द जड़ा बंते दी माने बंते नू ओधों कहे जदों हो उसनू कहे सी बंते दी माने उसनू कई वार कहा सी क्यों रिक्षा होली चलावे क्योंकि उसनू दे तेज चलाण करके विच बैठी तारों बुरी तरां कबरा रही सी व्याख्या है इस दी जड़ी लाइन अपन दीते उस दी व्याख्या है कि ए शब्द बंते दी माने उसनू कई वार कहा सी क्यों रिक्षा होली चलावे क्योंकि जड़ी जड़ों हो रिक्षा तेज चला रहा सी तारों उसते रिक्षे दे विचे बैठी तरां कबरा रही सी नेक्स्ट आपने को लास्ट साड़े कोल वेल किते बात ना सुननन दी छोटे हुंद्या सुन्दे सी बेबे कोड़ों ये वी जड़े ब्याक्या दे विच्च तो तुसी एई लेख सागधें कि कि खिषे विचोण निरंजन तस्णीमदे नावल 1 2.9 साल विच्च विचो न लिएंगें हांजी पर सांगते विच्च तुसी लिखना जदो एक बंदा उस दे रिख्षे विच बैके उसनू पुच्छन लग्गा लिखा log. कि ओ कहा नीすउनेगा, तब बंते ने उत्थर विचे शब्द कही सी. जदो बंते दे रिक्षे वीची कब बंदा बैटके आदमे उसनों कहानेदा कि ओ कहानी सुनेगा ताजड़ा बंता जवाब दे विचे उत्तर दे विचे ही शब्द कहानेदा बंते ने कहा सी कि उसकोल बातना सुनन दी वेल ही नहीं बातना दा हो कदे छोटा हुन्दा बेबेकोलों सुन्दा हुन्दा सी बेबेकोलों AC model test paper 10th class दे ले पंजाबी एदा Thank you students for watching video. Please like and share video.